नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में बिजली दर बढ़ाने का प्रस्ताव अब आठ रुपये साठ पैसा प्रति यूनिट लगेगा। Jharkhand में बिजली जल्द ही महंगी होगी। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने घरेलू उपभोक्ताओं की बिजली दर में दो रुपये पैंतीस पैसा प्रति यूनिट बढ़ाने का प्रस्ताव Jharkhand राज्य विद्युत नियामक आयोग को दिया है। बता दें, वर्तमान में 2021-22 की बिजली दर लागू है। शहरी घरेलू उपभोक्ताओं को वर्तमान में छः रुपया पच्चीस पैसा प्रति यूनिट की दर से बिजली दर का भुगतान करना पड़ता है। अब इसे बढ़ाकर आठ रुपया साठ पैसा प्रति यूनिट करने का प्रस्ताव है। यह दर 400 यूनिट से अधिक खपत करने वाले उपभोक्ताओं पर लागू करने का प्रस्ताव है। बता दें, 400 यूनिट तक खपत करने वाले उपभोक्ताओं की दर सात रुपया साठ पैसा प्रति यूनिट करने का प्रस्ताव है। जेएसईआरसी के डिफक्ट होने के कारण जेबीवीएनएल के टैरिफ पिटीशन पर कोरोना काल में निर्णय नहीं हो पाया था। सेवा अस्थायीकरण की मांग को लेकर पंचायत स्वयं सेवक करेंगे मंत्री आलमगीर आलम के आवास का घेराव। Ranchi में पिछले सत्तर दिनों से बकाया मानदेय को लेकर धरना दे रहे पंचायत स्वयं सेवक ने मंत्री आलमगीर आलम के आवास घेराव का निर्णय लिया है। बता दें, बीस सितंबर को पुराने विधानसभा मैदान में राज्य भर के करीब अठारह हजार पंचायत स्वयं सेवकों का महाजुटान होगा। सेवा स्थायीकरण सहित पांच सूत्री मांगों के समर्थन में पिछले सत्तर दिनों से राजभवन के समक्ष धरना दे रहे पंचायत स्वयं सेवक ने 20 सितंबर को ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के आवास का घेराव करने का निर्णय लिया है। उसी दिन पुराना विधानसभा मैदान में राज्य भर से 18,000 पंचायत स्वयंसेवकों का महाजुटान होगा। उस दौरान नंग धड़ंग प्रदर्शन करते हुए यह पंचायत स्वयंसेवक ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के आवास का घेराव करेंगे। पुलिस वाले सावधान, अब कटेगा उनका भी चालान। ट्रैफिक नियमों की अनदेखी करने वाले कानून के रखवाले भी अब रडार पर आ गए हैं। Ranchi एसएसपी चंदन सिन्हा ने सभी पुलिस वालों को स्पष्ट निर्देश दिया है कि वह ट्रैफिक नियमों का पालन करते हुए ही वाहन चलाए, अन्यथा उन पर भी कार्रवाई होगी। बता दिए, सड़क हादसों में घायल होने वालों और हादसों में अपनी जान गंवाने वालों में पुलिस वाले भी शामिल होते हैं। ऐसा नहीं है कि सड़क हादसों में केवल आम लोग ही हताहत होते हैं। फर्क सिर्फ यही होता है कि पुलिस वाले जब वाहन चेकिंग अभियान के दौरान नियमों का उल्लंघन करते हुए पकड़े जाते हैं तो वह अपने आप को पुलिस होने का हवाला देकर बच निकलते हैं। लेकिन अब ऐसा शायद नहीं हो। शुक्रवार को Ranchi एसएसपी चंदन सिन्हा ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने वाले पुलिसकर्मियों के लिए अलग से आदेश जारी किया है। 18 सितंबर को होगी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका पर सुनवाई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सोमवार 18 सितंबर को सुनवाई होगी। जमीन घोटाला मामले को लेकर ईडी के समन के खिलाफ सीएम ने रिट पिटीशन दिया है, जिसमें ईडी के अधिकार को चुनौती दी गई है। बता दें, 24 अगस्त को रिट पिटीशन संख्या जीरो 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 तीन सात आठ बाई दो हज़ार तेईस रजिस्टर्ड हुआ था।
इसके बाद पिटीशन का वेरिफिकेशन 11 सितंबर को हुआ है। मुख्यमंत्री की रिट याचिका पर सुनवाई निर्धारित थी, अब उसे 18 सितंबर होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से उनके अधिवक्ता मुकुल रोहतगी ने बताया है कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए सुनवाई की अगली तारीख दी जाए। कुर्मी एक बार फिर 20 सितंबर से करने जा रहे हैं रेल रोको आंदोलन। अनुसूचित जनजाति या आदिवासी का दर्जा पाने के लिए कुर्मी समाज एक बार फिर 20 सितंबर से रेल रोको आंदोलन करने जा रहा है। इससे पहले कुर्मी समाज 20 सितंबर 2022 व 5 अप्रैल 2023 को पाँच दिवसीय रेल रोको आंदोलन कर चुका है। ऐसे में सवाल यही है कि कुर्मी समाज बार बार रेल रोको आंदोलन कर रहा है, रेलवे से इसका क्या संबंध है? बता दें, तीसरी बार रेल रोको आंदोलन की वजह पर आदिवासी कुर्मी समाज के केंद्रीय प्रवक्ता हरमोहन महतो कहते हैं कि हमारी मांग केंद्र सरकार से जुड़ी है। अर्जुन मुंडा जब 2004 में राज्य के मुख्यमंत्री थे, तब उन्होंने ही कुर्मी समाज को आदिवासी बनाने की अनुशंसा केंद्र सरकार से की थी। जेएसएससी एलडीसी की वैकेंसी का छात्र कर रहे इंतजार। Jharkhand में सरकारी नौकरी करना है तो आपको धैर्य बनाकर रखना होगा। बता दें ऐसा इसलिए क्योंकि राज्य कर्मचारी चयन आयोग ने अभी तक लोअर डिवीजन क्लर्क यानी कि एलडीसी की वैकेंसी नहीं निकाली है, जबकि जेएसएससी द्वारा जारी कैलेंडर के अनुसार बीते माह अगस्त में ही वैकेंसी का विज्ञापन जारी होना था। वैकेंसी नहीं आने से छात्र परेशान है। वहीं बीते एक साल में तीन बार संशोधित कैलेंडर जारी हो चुका है। वे जल्द से जल्द एलडीसी समेत अन्य परीक्षाओं का विज्ञापन जारी करने की मांग कर रहे हैं। बता दें, साल 2022 के जून माह में Jharkhand सरकार ने 900 से अधिक पदों पर वैकेंसी निकाली थी, लेकिन हाई कोर्ट द्वारा नियोजन नीति रद्द हो जाने से जेएसएससी द्वारा जारी विज्ञापन रद्द हो गया था। Jharkhand में डेंगू के 36 और चिकनगुनिया के 12 मरीजों की पुष्टि। राज्य भर में डेंगू और चिकनगुनिया के मरीजों की संख्या बढ़ रही है। शुक्रवार को राज्य भर में डेंगू के 333 संदिग्ध मरीज मिले हैं। जांच में 36 में डेंगू की पुष्टि हुई है। वहीं चिकनगुनिया के भी एक संदिग्ध मरीज मिले हैं, जिनमें से उनासी मरीजों ने जांच कराई, जिसमें से 12 में चिकनगुनिया की पुष्टि हुई। सभी मरीज Ranchi के हैं। पूर्वी सिंहभूम में सबसे ज़्यादा डेंगू के अंठानवे संदिग्ध मरीज मिले हैं, इनमें आठ में डेंगू की पुष्टि हुई। वहीं राजधानी Ranchi में डेंगू के सैंतीस संदिग्ध मरीज मिले हैं, इनमें से एक में डेंगू की पुष्टि हुई है। वहीं सरायकेला में डेंगू के अड़तालीस संदिग्ध मरीज मिले हैं, जबकि धनबाद में डेंगू के आठ, dumka में दो, हजारीबाग में दो, कोडरमा में दो, रामगढ़ में तीन, साहिबगंज में छः और पश्चिमी सिंहभूम में चार डेंगू के मरीज मिले हैं। Ranchi में चलो करे आवास पूरा अभियान की हुई शुरुआत। सरकार ग्रामीण क्षेत्रों में प्रधानमंत्री आवास योजना के लक्ष्य को शत प्रतिशत पूरा करने में जुटी है। इसके लिए शुक्रवार से चलो करे आवास पूरा अभियान का शुभारंभ किया गया।
इसके तहत गांव-गांव जाकर लोगों को पीएम आवास का काम पूरा करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्र में अधूरे भवन को पूर्ण करने के लिए ग्रामीण विकास विभाग ने एक विशेष अभियान चलाया है। 15 सितंबर से 10 अक्टूबर तक चलाए जाने वाले इस विशेष अभियान का नाम चलो करे आवास पूरा दिया गया है। बता दें, Ranchi जिला में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत अभियान चलाकर अपूर्ण आवासों को पूर्ण करने का शुभारंभ शुक्रवार से किया गया है। राज्य हिंदू धार्मिक न्यास बोर्ड के फैसले के खिलाफ सड़क पर उतरे श्रद्धालु। Jharkhand राज्य हिंदू धार्मिक न्यास बोर्ड के द्वारा पूर्व से चल रहे विभिन्न मंदिरों के प्रबंधन समिति को भंग कर नई समिति बनाए जाने का विरोध तेज होता जा रहा है। पहाड़ी मंदिर प्रबंधन समिति को भंग कर नवगठित प्रबंधन समिति बनाए जाने के खिलाफ शुक्रवार को राजधानी Ranchi की सड़कों पर बड़ी संख्या में लोग उतरकर इसका विरोध करते दिखे गए। पहाड़ी मंदिर से अलवर्ट एका चौक तक जुलूस की शक्ल में हाथों में मशाल लिए निकले इन लोगों ने इस दौरान जहां Jharkhand राज्य हिंदू धार्मिक न्यास बोर्ड के इस फैसले का जमकर विरोध किया, वहीं सरकार से मंदिर का राजनीतिकरण नहीं करने का अनुरोध भी किया है। बता दें, स्वामी दिव्यानंद महाराज ने इस दौरान मीडिया कर्मियों को संबोधित करते हुए कहा है कि यह विरोध मंदिर के राजनीतिकरण का है। हम कोई संगठन या मंदिर समिति नहीं, बल्कि सभी सामाजिक संगठनों और सामान्य शिव भक्त हैं। नक्सलियों की दोबारा सक्रियता रोकने को बनी साझा रणनीति। Jharkhand समेत पांच राज्यों की ईस्टर्न रीजनल पुलिस कोऑर्डिनेशनल कमेटी की शुक्रवार को हुई बैठक के दौरान नक्सल मुक्त इलाकों में नक्सलियों की दोबारा सक्रियता को रोकने की साझा रणनीति बनी है। साथ ही सीमावर्ती इलाकों में माओवादियों के खिलाफ रणनीति बनाकर संयुक्त अभियान चलाने की योजना बनाई गई है। बैठक की अध्यक्षता Jharkhand के डीजीपी अजय कुमार सिन्हा ने की है। बैठक में बंगाल, बिहार, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के अधिकारी भी शामिल हुए हैं। बैठक में बताया गया है कि Jharkhand और छत्तीसगढ़ में फैले बुढ़ा पहाड़ को नक्सलियों के कब्जे से मुक्त करा दिया गया है। साथ ही बुढ़ा पहाड़, तीसिया एवं नावाटोली में पुलिस कैंप की स्थापना की गई है। Jharkhand सरकार ने बुढ़ा पहाड़ को विकसित करने की कार्य योजना बनाई है। बैठक में तय हुआ है कि Jharkhand और छत्तीसगढ़ दोनों राज्यों की पुलिस मिलकर यहां बने कैंप को सशक्त करेगी। धन्यवाद।